इस्राइली फॉज के राफा में घुसने से तबाही का तांडव शुरू हो चुका है। एक तरफ जहां आस्मान से इस्राइली एर फॉर्स के लड़ाकु जेट्स हमास के ठिकानों पर आग बरसा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ हमास और उसकी सैने शाखाएं भी मैदान में डट कर खड़ी हुई हैं। जी हाँ चाहे अलकासिम ब्रिगेड हो या फिर अलकुस ब्रिगेड ये सब ही एक साथ मिलकर इस्राइली फॉज पर तूट पड़े हैं। राफा पर जमीनी हमले में अब इसराइली फॉज एक ऐसे जाल में फस चुकी है जिस से बाहर निकलना उसके लिए इतना आसान नहीं होगा। उसकी असल वज़ा ये है कि जैसे जैसे इसराइल के टैंक और सैनिक राफा के भीतर घुसते जा रहे हैं। और इसी कड़ी में राफा के पूर में जॉर्ज स्ट्रीट पर इसराइल के सैन्ने वहनों और मेरकावा टैंक्स पर हमास ने अल्यासीन 105 रॉकेट बरसाए हैं। इसके अलावा राफा क्रॉसिंग पर भी जब इसराइली फॉर्ज उसने की कोशिश कर रही थी तब ही अल्कासिम ब्रिगेट ने उसे मोटर गोलों से दहला कर रख दिया। यहां तक की राफा क्रॉसिंग के पास अल्कासिम और अल्कोश ब्रिगेट ने एक साथ मिलकर इसराइली सैन्निकों के जमावडे पर हैवी मोटर गोले दागे हैं। हमास ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें हमास के लड़ाके दूर खड़े इसराइली टैंक और सैन्निवाहन पर गोले दागते दिख रहे हैं। इसके अलावा पूरवी राफा के अलसलाम में अल्कासिम ब्रिगेट ने इसराइली सेना पर अलियासीन 105 रॉकेट और शावाज विस फोटक डिवाइस से हमला कर दिया। और इसी इलाके में अल्कोस ब्रिगेट के लड़ाकों ने अल्कासिम के साथ मिलकर इसराइल के एपी सी वाहन पर एक एंटी टैंक रॉकेट डाग दिया। आपको बता दे कि ये हमला राफा के पूरवी सेमिट्री में हुआ है। वहीं जॉर्ज स्ट्रीट पर इसराइली सैनी को पर हमले का अल्कोस ब्रिगेट ने एक वीडियो भी जारी किया है। इस वीडियो में कई रॉकेट्स और साथ कैलिबर मोटर लाउंचर में भरे नजर आ रहे हैं। और फिर हमास का लड़ाक आएक इन्हें आईडियाफ की तरफ दाग देता है। इसके अलावा जबालिया में अल्मुजाहिदीन ब्रिगेट के लड़ाकों ने इसराइली टैंक्स पर आर पी जी गोलों से हमला किया है। और इसी दौरान अलकासिम ब्रिगेट ने कहा कि उसने इसराइल के कम से कम तहरा सेन्ने वाहनों पर हमला किया है। इनमें से बारा मेरकावा टेंक थे और एक D9 बुल्डोजर था जो जबालिया कैम्प में घुस रहे थे अलकासिम ब्रिगेट का कहना है कि उसने इन सैन्ने वहानों पर अलियासीन 105 रॉकेट्स और P29 गोले दागे हैं वहीं दूसरी तरफ इस सब के बीच अलकासिम ब्रिगेट ने दावा किया कि उसने इसराइल के कबजेवाले फिलिस्तीनी एसकलान पर रॉकेटों का एक जथा फायर किया है अलकासिम ब्रिगेट ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें घनी हर्याली के बीच कई रॉकेट लॉंचर तैनात नजर आ रहे हैं जिन्हें हमास का एक लड़ा का टाइमर लगाकर असकलान की तरफ दना दंदाग देता है इन हमलों को लेकर इस्राइली मीडिया ने खबर दी है कि गाजा एन्विलप सेटलमेंट्स में इन हमलों की वज़ा से हवाई हमलों के सायरन बज उठे थे वहीं इस्राइली सेना के प्रवक्ता ने एक बयान में कहा कि पिछले 24 घंटों में इन हमलों में आईडियाफ के आठ सैनिक और सेना के साथ काम करने वाला एक व्यक्ती घायल हुआ है इन सभी की हालत गंभीर है आईडियाफ का कहना है कि हमले में घायल हुए कई जवान गिवाटी ब्रिगेट्स के है और दो जवान गोलानी ब्रिगेट्स के है जो गाजा के बॉर्डर एलाके में तैनात थे जबकि दो जवान या हलूम यूनिट के है झाल झाल